नमस्कार, स्वागत है आपका खबर दोपहर में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कोरोना से जुड़ी हर खबर। एक और देश में कोरोना के मामले लगातार तेजी से घटते नजर आ रहे हैं, वहीं दूसरी ओर लोगों में एक बार फिर लापरवाही छलकती नजर आने लगी है। ऐसे में हम आपको बताना चाहेंगे कि खतरा अभी बरकरार है, खतरा अभी टला नहीं है, सावधानी बरतने की जरूरत अब भी है, क्योंकि मामले भले ही कम होते नजर आ रहे हों पर अभी पूरी तरह से शून्य नहीं हुए हैं। चलिए एक नजर डाल लेते हैं Covid अपडेट पर। तो बीते 24 घंटे में कुल जो नए केस आए हैं वो है 44,111। वहीं बीते 24 घंटे में कुल ठीक हुए मरीजों की जो संख्या है वो है सत्तानवे हजार चार सौ सतहत्तर। बीते 24 घंटे में कुल जो मौतें हुई हैं उनकी संख्या 738 है। देश में कोरोना संक्रमितों का कुल आंकड़ा इस वक्त तीन करोड़ पांच लाख दो हजार तीन सौ बासठ है। देश में अब तक ठीक हुए मरीजों की संख्या दो करोड़ छियानवे लाख पांच हजार सात सौ अस्सी है। देश में कोरोना से मरने वालों का कुल आंकड़ा जो है वो इस वक्त है चार लाख एक हजार पचास। वहीं भारत में कोरोना के अब कुल एक्टिव केस जो हैं वो चार लाख पचानवे हजार पांच सौ तैंतीस है। अब आइए बात करते हैं कि किन पांच राज्यों में सबसे ज्यादा मामले देखने को मिले हैं। सबसे पहले बात करते हैं केरला की। तो केरला में बारह हजार पचानवे मामले जो हैं वो इस वक्त मौजूद हैं। वहीं महाराष्ट्र में आठ हजार सात सौ तिरपन नए केस आए हैं। तमिलनाडु में चार हजार दो सौ तीस, वहीं आंध्र प्रदेश की बात करें तो तीन हजार चार सौ चौसठ केस, वहीं ओडिशा की बात करें तो तीन हजार दो सौ बाईस केस हैं। चलिए, जहां एक और कोविड मामलों की जो संख्या है उसमें गिरावट नजर आ रही है, तो वहीं दूसरी ओर देश में वैक्सीनेशन भी तेजी पकड़ता नजर आ रहा है। अब तक देश में कुल चौंतीस करोड़ छियालीस लाख ग्यारह हजार दो सौ नब्बे लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। इसी के साथ सरकार की ओर से एक और महत्वपूर्ण जानकारी आई है। आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने राष्ट्रीय टीकाकरण तकनीकी सलाहकार समूह की सिफारिशों को मंजूरी दे दी है, जिसके तहत अब गर्भवती महिलाएं भी टीका लगवा सकती हैं। यह महत्वपूर्ण जानकारी है। इसके लिए अब गर्भवती महिलाएं कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन कर सकती हैं या सीधे अपने निकटतम वैक्सीनेशन सेंटर पर जाकर टीका लगवा सकती हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक गर्भवती महिलाएं गर्भावस्था की किसी भी स्टेज में वैक्सीन ले सकती हैं। वहीं कई राज्यों में कोविड के सक्रिय मामले देखते हुए लॉकडाउन को एक्सटेंड भी कर दिया गया है। आइए बताते हैं आपको कहां-कहां लॉकडाउन एक्सटेंड हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं पश्चिम बंगाल की। पश्चिम बंगाल सरकार ने पूरे राज्य में कोविड से प्रेरित प्रतिबंधों को 15 जुलाई तक के लिए बढ़ा दिया है। हालांकि अतिरिक्त छूट भी दी गई है। इसके बाद बात करते हैं पंजाब की। पंजाब सरकार ने 1 जुलाई से 50% क्षमता वाले बार, पब और सराय को फिर से खोलने की अनुमति दे दी है। covid-19 प्रतिबंधों में और भी ढील दी गई है। वहीं बात करते हैं केरला की। केरला सरकार ने चल रहे covid-19 लॉकडाउन प्रतिबंधों को एक और सप्ताह के बढ़ाने का फैसला लिया है। मतलब लॉकडाउन को एक सप्ताह के लिए वहां पर बढ़ा दिया गया है। नए प्रतिबंध गुरुवार से वहां पर लागू किए जाएंगे। अब बात करते हैं उड़ीसा की। उड़ीसा सरकार ने 16 जुलाई की सुबह 5 बजे तक राज्यों में आंशिक लॉकडाउन को 15 और दिनों के लिए बढ़ा दिया है। मौजूदा प्रतिबंध गुरुवार को सुबह 5 बजे समाप्त हो जाएंगे। आंध्र प्रदेश की बात करते हैं। आंध्र प्रदेश सरकार ने उन 13 जिलों में से 8 में कर्फ्यू में ढील दी है। 1 जुलाई से 3 घंटे के लिए बढ़ा दी गई है जो ढील दी गई थी, जहां covid-19 की सकारात्मकता दर 5% से नीचे नजर आ गई है। अब बात कर लेते हैं लॉकडाउन की प्रक्रिया की, जहां पर ऑनलाइन जो अनलॉक है वो शुरू किया गया है। जैसा कि आपको पता है, कोविड की दूसरी लहर आने के बाद देश में एक बार फिर लॉकडाउन लगा दिया गया था। हालांकि इस बार लॉकडाउन पहली लहर के दौरान लगाए गए लॉकडाउन के मुकाबले उतना सख्त नजर नहीं आया, पर फिर भी कई सुविधाओं को रोक दिया गया था। जॉब अनलॉक अनलॉक की जो प्रक्रिया है उसके दौरान पुनः आरंभ की जा रही है। आपको बताएंगे क्या कुछ कहां एक बार फिर खुलने जा रहा है। तो कोरोना की दूसरी लहर की रफ्तार पर ब्रेक लगने के बाद अब अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने का काम शुरू हो चुका है। उत्तर प्रदेश में 5 जुलाई से मल्टीप्लेक्स, हॉल, जिम और स्पोर्ट्स स्टेडियम खोलने की अनुमति दे दी गई है। सिनेमा हॉल संचालकों के कामकाज के हालातों को देखते हुए राज्य सरकार ने फैसला लिया है कि अब देश की कोरोना से चरमराई हुई अर्थव्यवस्था को सही करने के लिए अब फिर से सिनेमा घरों को सावधानी और सुरक्षा के साथ खोलने का ऐलान करा जाएगा। इसके साथ ही यूपी सरकार गांव और छोटे कस्बों में हेल्थ एटीएम लगाएगी। इस हेल्थ एटीएम से body mass index, blood pressure, body fat, pulse rate, इसके साथ ही ऑक्सीजन की मात्रा को भी नापा जाएगा। इसके संचालन के लिए तकनीकों का प्रशिक्षण जो है उसको किया जाएगा, उनको प्रशिक्षित किया जाएगा। कोरोना मैनेजमेंट पर बनी टीम 9 की बैठक में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ये फैसले लिए हैं। अब बात करते हैं दिल्ली की। दिल्ली में व्यापारियों से कोरोना के नियमों का पालन करने का आश्वासन मिलने के बाद उत्तरी जिले के आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने आज से बाजारों को खोलने की अनुमति दे दी है। लक्ष्मी नगर के विकास मार्ग स्थित मेन बाजार से लेकर किशन कुंज स्थित लवली पब्लिक स्कूल और उसके आसपास के बाजारों को खोलने की अनुमति दे दी गई है। इसमें कोई शक नहीं कि कोरोना से पैदा हुए हालात बहुत भीषण हैं। महामारी और खौफ का यह दौर पहले कभी किसी ने नहीं देखा, लेकिन इस खौफ के बावजूद जिंदगी की चुनौतियां अपनी जगह हैं। लोगों को कमाई के साधन सिमटते नजर आ रहे हैं, धंधे चौपट हैं, नौकरियां खत्म हो रही हैं, इसलिए बंधन खोलने भी जरूरी है। लेकिन खतरा भी बड़ा है, लिहाजा कुछ जगहों पर अभी भी पाबंदियां लगाई जा चुकी हैं, पाबंदियां वहां पर बरकरार हैं। फिर भी दिल्ली सरकार आज कुछ और छूट देगी, ऐसी बात निकलकर सामने आ रही है। तो ये आज का प्रोग्राम था खास खबर का, जिसमें हमने आपको बताया कि कोरोना का अभी तक क्या-क्या सिलसिला चल रहा है, कहां पर लॉकडाउन जो है उसको एक्सटेंड किया गया है, तो कहां पर अनलॉक की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। लेकिन जाते-जाते एक बात कि कोरोना अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है, कोरोना का संकट जो है पूरी तरह से अपने अंजाम तक नहीं पहुंच सका है। तो ऐसे में हम सभी को अभी भी सावधानियां बरतने की जरूरत है। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।